आज ये इस्ट विनोत नगर का स्कूल है यहाँ पे अब इस स्कूल के भी दूसरे स्कूलों के तरह नहीं बिल्टिंग बनने जा रही है और बहुत शांदार स्कूल बनाया जाएगा आप लोग इसकी तस्वीरे जर आपने अप्लेटिंग ली चैनल पे दिखा देना कि जब स्कूल बन्के तयार होगा वो कैसा दिखाइएगा बिल्कुल कोलंबिया इनवस्टी की तरह शर्कारी स्कूल है इसमें लिफ्ट लगेंगी जैसे दूसरे सरकारी स्कूलों में लग रही हैं तो शिक्षा के क्षटर में एक जो ग्रांती मनीश सौधिया जी ने शुरू की थी उनका काम आगे बढ़दा जा रहा है इन लोगों ने मनीश जी को तो जेल में डाल दिया लेकिन मनीश जी के काम को किसी हालत में रुखने नी दिया जाएगा मनीश जी के विचारों को कोई नी रोख सकता तो आज यहां मैंने देखा बहुत सारी माताएं बहने आई थी उनकी मदर्स आई थी बच्चों की वो बहुत खुश थी कि इतना अच्छा स्कूल बनके तयार हो रहा है इस स्कूल में और डी चार फॉरें रैंग्वेजे सिखाई जा रही है फ्रेंज जर्मन जैपनीज और स्पैनिश दिल्ली में कौन सा ऐसा प्राइवेट स्कूल है बड़े से बड़े प्राइवेट स्कूल ले लो जहां पे इस किसम की पढ़ाई होती है तो अब बहुत अच्छी पढ़ाई करीबों के बच्चों को मिल रही है हमारे देश के बच्चों को अच्छी शिक्षा मिलेगी तभी तो देश आके तरकी करें आपने कहा कि अगरे साल फरवरी में मने से सोधिया आएंगे स्कूल का घाटन करने हैं उनके मामले को कानूनी तौर पे आप कैसे देख रहे हैं अब आगर जूटा केस है जूट के पैर नहीं होते हैं आप थोड़े दिन ऐसे लग सकता है कि जूट जीत गया लेकिन अंत मे देख घा रहे हैं लाइने स्कूल ऊको तोड़के प्लान नहीं लोगो तोड़के वहां पर पीजेपी के दफटर बना रहे हैं यह तो बड़े दुक्की बास हैं अगर बीजेपी के दफतर को तोड़ के स्कूल बनाएं तो शायद इनका नाम इतिहास में लिखा जाएगा कि अपना दफतर तोड़ के इनों ने ये स्कूल तोड़ के अपने बीजेपी के दफतर बनाएं